ये तो खैर तो ये साबित हो चुका है कि ये राम की मंदिर है।
अच्छा।
कि मस्जिद के नीचे मंदिर है, वो मैंने खुद देखा है कर।
अयोध्या में शुरू हुआ राम मंदिर के उद्घाटन का जश्न, पूरा देश हो रहा है राम भक्ति में मगन। लंबा चला संघर्ष पर मिल गई है मंजिल। राम की आस्था से अयोध्या संग पूरा देश का भरा है दिल। अयोध्या में राम मंदिर के बनने की कहानी काफी लंबी और दर्दनाक रही है। दोस्तों, आज 22 जनवरी का इंतजार हम सब कर रहे हैं और अयोध्या में भव्य मंदिर के उद्घाटन का इंतजार भी हम सबको है। लेकिन ये खुशी, ये जश्न इतनी आसानी से कहां मिला है? अयोध्या में राम मंदिर और babri masjid के विवाद ने सदियों से हिंदुओं और मुसलमानों को एक दूसरे का दुश्मन बनाकर रखा। आखिरकार वो घड़ी भी आ गई जब राम मंदिर के बनाने का फैसला सुनाया गया। लेकिन इस लंबे चले संघर्ष में एएसआई ने कब क्या पाया मस्जिद के नीचे और कैसे साबित हुआ मस्जिद के नीचे बने मंदिर का सच, बताएंगे आज की हमारी इस वीडियो में। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप एक सच्चे हिंदू हैं तो सब्सक्राइब करें fact mantra चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर लगाएं ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। साल 2019 में भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने babri masjid विवाद पर ऐतिहासिक फैसला देते हुए हिंदू पक्ष को बड़ी खुशखबरी दी थी और राम मंदिर को बनाने की अनुमति दे दी थी। इसी के साथ मुस्लिम पक्ष के सारे दावे भी खारिज कर दिए गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला हवा में नहीं सुनाया, बल्कि एएसआई यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की खुदाई के बाद पेश की गई रिपोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला आया था। babri masjid और राम मंदिर के इस मामले की पूरी सुनवाई सिर्फ और सिर्फ एएसआई के रिपोर्ट पर ही टिकी हुई थी। जब मुस्लिम पक्ष को लगा कि हिंदू पक्ष का पलड़ा भारी है तो उसने यह तक कह दिया कि आर्कियोलॉजिकल कोई असली विज्ञान नहीं। हालांकि बाद में अपनी गलती को सुधारते हुए मुस्लिम पक्ष ने अपने इस बयान को वापस ले लिया, ये मान लिया कि आर्कियोलॉजी विज्ञान ही है। babri masjid मामले में हिंदू और मुस्लिम पक्ष दोनों ही अपने अपने दावे देते रहे और अयोध्या के इस विवादित स्थान पर अपना दावा पेश करते रहे। लेकिन सुनवाई का पूरा आधार एएसआई की खुदाई पर टिका हुआ था। babri masjid के विवाद के दौरान कई बार हिंदू पक्ष दलील ने यह दलील दी कि एएसआई की रिपोर्ट में यह साफ तौर पर बताया गया है कि babri masjid के नीचे ही राम मंदिर के दबे हुए अवशेष मिले हैं, जिससे यह साबित होता है कि यहां पहले कभी मंदिर हुआ करता था जिसे तोड़कर यह मस्जिद बनाई गई थी। हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष दोनों ही इस विवादित ढांचे को जीतना चाहते थे और वो अच्छे से जानते थे कि एएसआई के बलबूते ही वह इस केस को जीत सकते थे। इसलिए babri masjid मामले में एएसआई का एक अहम किरदार था। चलिए अब आपको बताते हैं एएसआई को कब क्या-क्या मिला babri masjid के खुदाई में। साल उन्नीस सौ बानवे में जब कार सेवकों की भीड़ ने इकट्ठा होकर अयोध्या में मौजूद babri masjid के एक गुंबद को ढाहा था, तो हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष आमने सामने आ गए थे, जिसके बाद ये मामला इलाहाबाद हाई कोर्ट पहुंच गया। आखिरकार इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस मामले की तफ्तीश करने के लिए और हिंदू पक्ष मुस्लिम पक्ष के दावों को परखने के लिए एएसआई को यह जिम्मेदारी सौंपी कि वह अयोध्या की babri masjid की खुदाई करे और एक रिपोर्ट तैयार करे, जिसके बाद एएसआई यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने babri masjid में खुदाई करनी शुरू कर दी। इलाहाबाद हाईकोर्ट के लखनऊ बेंच के आदेश के बाद साल 2003 मई के महीने में एएसआई ने babri masjid की खुदाई करनी शुरू कर दी। उस वक्त एएसआई की टीम के हेड डॉक्टर बी आर मणि थे। एएसआई ने इस जगह की शिद्दत के साथ 131 मजदूरों के साथ दो महीने तक खुदाई की और 11 जून को एक अंतरिम रिपोर्ट जारी की। उसके बाद अगस्त 2003 में एएसआई ने हाईकोर्ट में पाँच सौ चौहत्तर पेज की फाइनल रिपोर्ट सौंपी। दो महीने की खुदाई के दौरान एएसआई को babri masjid के नीचे कुछ मिला और उन्होंने जो कुछ परखा सब कुछ उस रिपोर्ट में दर्ज था। खुदाई के दौरान babri masjid के खंभों के नीचे का हिस्सा यानी आधार मिला जो कच्ची ईंटों से बना हुआ था। ये सभी खंभे एक ही लाइन में बने हुए थे और एक दूसरे से लगभग तीन से पांच मीटर की दूरी पर थे। एएसआई ने अपने रिपोर्ट में जिन खंभों और उनके आधारों का जिक्र किया था उनमें हिंदू पक्ष ने अपना मौका ढूंढ लिया और यह दावे किए गए कि मस्जिद की खुदाई में जो खंभे के आधार मिले हैं वो राम मंदिर के हैं। हालांकि एएसआई ने अपना रिपोर्ट सिर्फ खंभों और उनके आधारों का जिक्र करके ही बनाया था, न कि मस्जिद और न ही मंदिर का। हिंदू पक्ष के इस दावे के पीछे एक और कहानी है। दरअसल साल 1975 में एक babri masjid की खुदाई की गई थी। हालांकि उस वक्त खुदाई का उद्देश्य कुछ और था। इस खुदाई के बाद उस वक्त एएसआई के डायरेक्टर जनरल रहे बी लाल ने ही खुदाई के दौरान मिले खंभों का जिक्र किया था। इसको आधार बनाते हुए हिंदू पक्ष ने दावा किया कि ये खंभे राम मंदिर के ही हैं। आपको बता दें कि साल उन्नीस सौ तिरानवे में पुरातत्ववेत्ता डी मंडल ने एक पेपर लिखकर यह दावा किया था कि मस्जिद की खुदाई में मिले खंभे के आधार एक समय के नहीं बल्कि अलग अलग कालखंडों के हैं। खंभों के अलावा मस्जिद की खुदाई में एएसआई को दो कब्रें भी मिली थी। इन कब्रों को लेकर मुस्लिम पक्ष ने अपना दावा मजबूत किया। उनका कहना था कि मस्जिद में कब्रें मिलना इस बात का सबूत है कि यहाँ कभी मुस्लिम लोग रहते थे, क्योंकि मुस्लिमों में ही मरने के बाद कब्रों में दफनाने की परंपरा है। लेकिन मुस्लिम पक्ष के इस दावे को भी हिंदू पक्ष ने यह कहते हुए खारिज कर दिया कि अयोध्या में पहले अंगीरा, मार्कंडे, नारद, रामानंद, शांडिल्य जैसे कई संतों की मृत्यु के बाद उन्हें दफनाया गया था और मुमकिन है कि ये कब्रें उन्हीं में से किसी की हो। कब्रों के अलावा खुदाई में सतह से आठ इंच नीचे एएसआई को तीन कंकाल मिले, जिन पर हिंदू पक्ष या मुस्लिम पक्ष ने अपना कोई दावा तो नहीं किया, लेकिन यह अनुमान लगाया जा रहा था कि साल उन्नीस सौ बानवे babri masjid को गिराने आए कार सेवकों में तीन लोग babri masjid के गुंबद गिरने से उस मलबे के नीचे दब गए थे। शायद ये कंकाल उन्हीं के होंगे। खुदाई में पलस्तर किया हुआ चबूतरा भी मिला, जिसे पलस्तर किया हुआ चबूतरा राम चबूतरा के ठीक नीचे मिला। यह चबूतरा पत्थर का बना एक इक्कीस गुने सात फीट का था।
इसे तीन से पाँच फीट की ऊंचाई पर एक चबूतरा और बना हुआ मिला, जो लगभग साढ़े चार गुना लंबा और लगभग साढ़े चार गुना ही चौड़ा था। इस चबूतरे पर सीढ़ियां बनी हुई थी जो नीचे की तरफ जाती थी। इस चबूतरे पर हिंदू पक्ष ने एक स्ट्रॉन्ग दावा पेश किया और कहा कि यह मंदिर के दौरान बनाया गया चबूतरा है। हालांकि इतिहासकार इरफान हबीब ने 2003 में इस चबूतरे का जिक्र करते हुए कहा था कि चबूतरे पर पलस्तर था, जो इस बात की पुष्टि करता है कि यह मुगल काल का ही है, क्योंकि पलस्तर की तकनीक मुगल काल के बाद शुरू हुई। ऐसा इसलिए क्योंकि भारत में प्लास्टर की तकनीक मुगल ही लेकर आए थे। इसके अलावा इस खुदाई में और भी बहुत सारी चीजें मिली, जैसे कुछ बर्तन, अकबर के काल के कुछ सिक्के, तांबे की मोहरे जिस पर पेड़ और मोर बने हुए थे, नक्काशी किए हुए पत्थरों के टुकड़े, टेराकोटा के तराशे पत्थर जो मानव और पशु आकृतियों की तरह लगते थे, और भी बहुत सारी चीजें खुदाई के दौरान एएसआई को मिली। एएसआई ने कभी अपनी रिपोर्ट में स्पष्ट नहीं किया कि मस्जिद के नीचे का विशेष मंदिर के हैं या फिर मस्जिद के। एएसआई ने कभी भी अयोध्या में राम मंदिर या मस्जिद होने का दावा नहीं किया था। उसने सिर्फ अपनी खुदाई में मिले अवशेषों का ब्यौरा दिया था और रिपोर्ट पेश की थी, लेकिन बावजूद इसके एएसआई पर पक्षपात करने का आरोप लगते आया है। 2003 में ही मुस्लिम पक्ष सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने एएसआई की रिपोर्ट को ही स्पष्ट बताया था। साल 2010 में इलाहाबाद कोर्ट ने अयोध्या की विवादित जमीन को तीन हिस्सों में बांट दिया। रामलला विराजमान, निर्मोही अखाड़े और सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने एएसआई रिपोर्ट को स्पष्ट बताया था। इन जगहों को तीन बराबर बराबर हिस्से कर दिए गए। इस फैसले के विवाद के बाद तो ये टल गया, लेकिन कोई पक्ष खुश ना हुआ क्योंकि विवाद के हिस्से के टुकड़े कर बांट दिए गए थे। इसके बाद दो इतिहासकारों ने भी एएसआई की रिपोर्ट पर सवाल उठाए थे। सुप्रिया वर्मा और जया मेनन दोनों ही ने archaeological article was there a temple under the Babri Masjid reading the archaeological evidence में यह दावा किया है कि एएसआई खुदाई के दौरान सही ढंग से काम नहीं किया गया था, क्योंकि उनके दिमाग में पहले से ही किसी तरह की कहानी बन चुकी थी और फिर उस कहानी के हिसाब से खुदाई की रिपोर्ट ढाल दी गई। सुप्रिया ने यह भी कहा कि एएसआई ने भले ही अपनी रिपोर्ट में मंदिर या मस्जिद होने का जिक्र न किया हो, लेकिन ऐसे हालत और सबूत दिए कि ये उनके बिना पर मस्जिद के नीचे मंदिर होने के दावे को मजबूती मिल सके। babri masjid के विवादित मामले में कई लोगों ने अपनी राय रखी। सभी ने इतिहास और आर्कियोलॉजिकल सर्वे को देखते हुए ही कोई राय दी। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर संजय श्रीवास्तव ने इस मसले पर किताब a dispute mosque a historical inquiry में यह कहा कि babri masjid को एक बार में नहीं बनाया गया था, उसे बनाने में काफी वक्त लगा था और राम मंदिर गिराकर एक ही बार में मस्जिद को नहीं बनाया गया था। बहरहाल अयोध्या में तो राम मंदिर बनकर तैयार हो चुका है, लेकिन इसका विवाद काफी लंबा चला। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।